एक मात्रे राज ऐसा है जहां पर एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं जी है जिसे प्रधान मंत्री आईश्यमान भारत युद्ना का लाब नहीं मिला है जब मुकस्मिल का कोई भी व्यक्ति हो वो स्कीम के दहद प्रधान मंत्री आईश्यमान भारत युद्ना का लाब ले सकता है हर परिवार के पास पांच लाख रूपय का पेंग कैपेसिटी सरकार ने ही जनरेट कर दिया है पांच लाख रूपय हर परिवार का और लगबग 24990 लोग आज तक इसका फाइदा ले चुके हैं और उनका पेमेंट भी हो चुका है तो हेल्ट सिक्तर में जो लोग इन्वेश्ट करना चाहते हैं इनके लिए मैं मानता हूं कि एक बहुत बड़ी ऑपर्चुनिटी प्रजानमंत्री आवास योद्ना के तहट मैं अर्बन की बात करता हूं 56,000 नए घर बनाए जा रहा है कोई कलपना ही नहीं कर सकता कि जम्मु कस्मीर जैसे कम अर्बन एरिया वाले इस राज्य के अंदर 56,000 नए घर गरिबों के लिए बनाए जाए उसमें से 10,500 घर बनाकर उनको दे दिये गए हैं जो बात करते हैं कि क्या फर्क पड़ा है मैं उनको बताना चाहता हूं कि तद्धान मंत्री जी के विजन के कारेंट जम्मु कस्मे के विकास में क्या फर्क पड़ा है ग्रामिन के तहट लगबग 1,36,722 गरों की स्विकृति कर दी हैं एक लाग 6,722 लोग घर के बगर रहते थे आचादी के 70 साल के बाद वो सभी को घर की स्विकृति दे दी हैं और उसमें से 47,320 लोगों को घर देने का काम समाप्त हो चुआ है जो पूछना चाहते हैं क्या फर्क पड़ गया उनको मैं बताना चाहता हूं यह फर्क पड़ गया सत्तर साल में आपने लगबग लगबग 2,20,000 लोगों को घर भी नहीं दे पाए थे दो लाख बीस अजार लोगों को सौचाले नहीं दे पाए थे, दो लाख बीस अजार परिवारों को आप बिजली नहीं दे पाए थे, दो लाख बीस अजार से ज्यादा परिवार, पूरे जम्मु कस्मिन को स्वास्त की सुविदाय नहीं दे पाए थे, नरेंद्र मोदी जी एक दो तीन साल के इस समय के अंदर इस सभी चीजों को पूरा किया है यह परिवर्दना है